मैं राद भूपाली में एक बंदिश गा रहा हुए और लोगों तहीं सबन तरीके से गाउंगा जो राद का फॉर्मेक होना चाहिए जो हर सीखने वाले को धीरे धीरे उस फॉर्मेक को याद करने की आवश्यक्ता होती है उस फॉर्मेक से मैं गाउंगा सबसे पहले आलोगों बोलूंगा और उसके बाद थोड़ा सा आलाप और फिर बंदिश फिर उसमें आलाप फिर अंतरा फिर तांस और इस तरह से उस पॉर्मेक को मैं पूरा करूंगा बहुत ही सरल तरीके से एक स्टूडेंट के लेबल से मैं उसे गाउंगा ताकि आप उसे समझ सकें और सीखना हो तो आप कमेंट में लिख भी सकते हैं इस बंदिश को मैं नोटेशन भी देज सकता हूँ और वैसे तो जिस इस पीड में मैं अभी गाउंगा अगर चाहें आप तो आप उसे याद भी कर सकते हैं आपके सीखने के वी ही ये फॉर्मिट मैं गानी जा रहा हूं तो आईए सुनते हैं सबसे पहले मुराद के आरों अभरों से शुरू करते हैं साब साब देगा साब देगा साब देगा साब देगा साब देगा साब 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 देगा साब आरों अभरों में भी कुछ बातें ध्यान रत्री की है जैसे गव पे ठहरा तो उसे राद निखर करे सामने आता है तो कोशिस करें जैसे मैं आरों अभरों ले रहा हूं ठीक उसी तरह का और आरों अभरों में जल्दगाजी बिल्कुल में करेंगे भीवे से करें जब आपको याद हो जाए उसके बाद धले आप उसे अलंकार के तरफ अभ्यार कर सकते हैं साधे जो पाधा साधा पाधा साधा साध अब छोटे-छोटे आलाग करेंगे जो राग से पहने हमें करना चाहिए छोटे-छोटे राप इस सरल आलाग में गा रहा हूं आप उसे बिल्कुल याद कर सकते हैं साधा साधा साध बिल्सा सारी साध साध बिल्सा साधिव दो प्रत्साह आपकाश्ध bullet है ऐसमा की घाकिफ्की को ठेकल प्रत्साल्य को НАप के प्रत्साह्त? आपके लिक शात्साहणिं प्रत्साहि भुप्रत्साद्सां अई घर अप्र apartments, सारूर आपनें शर्ःगा प्र ישत घरे लुट quyर भी जते सार्व ने लो Richmond गरिगा पारिगा तरिगा पागारि साधा साली धरिंसा गरिगा पागा तरिगा पागारि गपद्धाप जय का दुनर का गपदा गपदा गड़े, गड़े गपदा गड़े, साधे साध। गपदा साधा गड़े, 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 साधा आइए बंदिश शुरू करते हैं और ताल के साथ शुरू करेंगे ये बंदिश फिट बीट से शुरू होती है पांचमी मात्रा से तो जब धाधिन भंदा चलते हैं तो सम के बाद दूसरे पार्ट से ये बंदिश हम शुरू करते हैं सबसे पहले टाल को सुनेगे दाधिन भिंदा धिन थिन थो ती फिर फें थिर्ट दिन आ जाओं तो चरन का मर परवारी हो गो पाल गोबिन्द मुरारी हो गो पाल गोबिन्द मुरारी शरण अगत हूं ग्वारती हारी जाओं तो रे चरन का मर परवारी जाओं तो रे चरन का मर परवारी यह स्टाइब के तीन परवारी है अब हम अंतरा केंगे और सेव पाचनी मातरा से अंतराई शुरू होती है तो यह वांचो त्री पर आनगिन दूडीत भर्यो हूं जड़ मातरा अनगिन दूडीत भर्यो हूं जड़ मातरा किसे विद पाऊं चातूर तूमरे पद किसे विद पाऊं जड़ के एक अधारे जाओं तोरे चरन कमल परवारे जाओं तोरे चरन कमल परवारे हस्थाई अंतरा गाने के बाद हम आलाप करते हैं हस्थाई बी और अंतरा बी तो कुछ आलाप हस्थाई में करते हैं और फिर से ताल को पकड़ते हैं तो आप देखें वो कैसे बता है चरन कमल परवारे सामा सारी जरत करता बाद सा सारी तोरा गड़ते ह्साई चरन कमल पर आलाप करते हैं तो क्या करते हैं यह यह साधा करते हैं जाओं तोरे चरण तामले मरवानि दासारेगा गारेगा पारेगा रेगा पारे, गरेगा पारे, गरे सादसा, जाओं तोरे चरान का मल परवाद। रेगा पारे, गरेगा पारे, गरे गरेगा पारे, गरे सादसा, जाओं तोरे चरान का मल परवाद। जब हम आलाग गाते हैं, और ताल चल रहा होता है, तो गाते समय ताल का भी ध्यान रखते हैं, और गाते हुए आलाग को इस तरह समाख करते हैं, जिससे हम अपनी पंती को पकड़ सकें। तो जो लाइन हम घार हैं, जाओं तोरे वो पांचनी मातरा से शुरू है, तो हम ये पांचनी मातरा से पहले आलाग को समाख करना होगा, तभी हम आलाग को बतिश को आराम से पकड़ आएंगे। ध्यान से सुने से। गरे गापार दापा, गरे गापारे, गरे साध सा एक दो ती चा जाओं तोरे चरण कमल परुखा। अगर कंट्रोल, ताल को समझने का और स्वर लगाने का कंट्रोल बढ़ जाता है, तो हम आलाग समाख करते नहीं पकड़ सकते हैं, आवशर नहीं के पहले खतम होगा। गापार दापा, साध पगरे, गापारे, साजाओं तोरे चरण कमल परुखा। जी कुसी तरह है, अंतरा में भी कुछ आलाग करते हैं, छुटे छोटे आलाग आनगीन दूरीत बर्यो हूं जड़ मत, साध सा, साध सारे सा, सारे दा साध पगर। साध साध पगर। जी कुसी तरह है, आनगीन दूरीत बर्यो हूं जड़ मत, साध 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 पगर। आनगीन दूरीत बर्यो हूं जड़ मत, साध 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 पगर। आनगीन दूरीत बर्यो हूं जड़ मत, किस विद पाऊं। चतूर तू मरे पद, तू मही जग के एक अधारे, जाओ तो रे चरण का मल परवादे। जाओ तो रे चरण का मल परवादे। अब ताल के स्पीड को पुड़ा और बढ़ाए हैं, अब इसमें प्तान करेंगे। पुस्तान अस्काही में दिखा रहे हैं, पुस्तान अंतरा में तो इस तरह से राज़ का फॉर्में पूरा बता हैं। जाओ तो रे चरण का मल परवादे। जाओ तो रे चरण का मल परवादे। अब कुछ तान देखें। परवादे जाओ तो रे चरण का मल परवादे। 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 चरण का मल परवादे। तो चरण का मल जो हम बोलते हैं वो शक्त बीच में आता है। तो जो शुरुवाद करने वाले हैं उन्हें पूरी तरह वो कट्रोल में नहीं आएगा। और फिर शक्त भी बीच में वो कट रहा है। जो शक्त चरण का और पुरि वहाँ से अगर आप शुरू करते हैं तो आधमातरे के काम को आप कर सेओरे तो उसके अतरिक जो मैं बताता हूं इसतरह कहता हूं की आपूरी लाएम को काहां परवारी जाओं तोरे चरण कमल परवारी सारे घरे का बदा बदा सादा पगरसा जाओं तोरे चरण कमल परवारी सारे का बदा सादा बदा पगरसा आ जाओं तोरे चरन कमल बरवारे जाओ तोरे चरण कमल बरवार ये सभी तान बहुती सरल तान है जो शुरू के अच्छे और शुरू गुपिकनस है वो भी इसे आराम से याद कर सकते है वैसे एडवांस लेबल में हम इस तरह के आन को तो करती है साथ में कुछ टेखनिकल आन करते हैं जो शुरूवात में करने में बहुत मुश्किल होगी और वो गुरू के गाइडिन्स में रह कर ही करना चाहिए चरन कमल परवारी जाओं तो रे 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 चरन कमल परवारी अब अंतरा में कुछ तांकर अनगेन तूरीत वर्यो हूं जड़ा मतर अब उसी तरह पांचनी मातरा से शिरू करेंगे तांगे अनगेन तूरीत वर्यो हूं जड़ा मतर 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 अनगेन तूरीत वर्य अनगीन तुरी दबर्यों चड़ामत किस भीद पाउंचा तूर तुमरे पद तुम ही जग के एक अधारे जाओं तुरे जरन का मल परवारे यह है बिगनर्स के जो तान सरल सरल तान है और फिर कुछ सरगम से करते हैं और आसे भी प्रैक्किस करते हैं उसे दोनों का प्रैक्स हो जाता है आगा भी बहुत सल नंता है बात में एडवांस लेवल में इसे भी और अभी तैयार में हम जाते हैं इस स्पीड में जो प्रोफिशनली जो हम करते हैं उसमें सरगम का ताम करते हैं तो केबल सरगम से करते हैं आग का ताम करते हैं तो केबल आखा करते हैं वो इस तरह से कुछ होता है जाओ तोरे चरनेगा बलो बगर सा जाओ तोरे चरनेगा बलोबडरा और कुछ यह तो बद्हा बद्हाओ सिक्स की मात्री का तामभा कुस्तान होता है जो फ्री होता है जाओं तो रे चरन कमल परवाद जी उसी तरह जब आ से करते हैं तो फ्री जाओं तो रे चरन कमल परवाद जाओं तो रे चरन कमल परवाद कमल परवार, कमल परवार, हर लेले इस तरह से राग का फॉर्मेट होता है तो जब हम अलग-अलग राग सीखते हैं हर एक राग में बिगनर्स से शुरू होते हैं उसमें कुछ आला, आलो, अभरो और पकर हमें जानना चलिए राग के राग को समझने के लिए और आलो, अभरो का अच्छा ट्रैक्स हमें करना चलिए और उसके बाद फिर उसमें बंदिश सीखते हैं और उस बंदिश में बंदिश अलग-अलग तरीके का होता है उसमें भी कुछ बंदिश होती है जो बहुत ही सरल है छोटे छोटे बच्चों के लिए होता है कुछ जो उससे थोड़े अडवांस लेवल के बंदिश होते हैं उनके लिए कुछ होता है कुछ और भी समझदार जो स्टूडेंट होते हैं उनके लिए होता है तो अलग अलग बंदिशें होती है, कुछ प्रोफेशनल बंदिशें होती है, जो गायक लोग गाते हैं, जो हम लोग प्रोग्राम करते हैं, कंसर्ट करते हैं, तो उसमें उस तरह के बंदिश को गाते हैं, जिसमें कुछ टेक्निकल बंदिशें होती है, थोड़े फास्ट तर के से उसे हम गाते हैं तो वो है एडवांस लेवल के बंदिश तो धीरे धीरे जैसे जैसे आप सीखते जाएंगे और अगर आप एडवांस लेवल के स्टूडेंट हैं तो आप धीरे धीरे मेरे और वीडियो पर जाएं धीरे धीरे आपको और भी बंदिशें मिलेंगी मैं ब तो इस तरह से हम राग का फॉर्मेट बनाते हैं और एक एक राग करके इस तरह हम पूरा करते हैं तो बहुत तरह के राग हैं जो आप course करते हैं first year, second year, third year इस तरह करके तो उस course में जो इस तरह से राग हैं, अलग अलग राग तो उसे आप इसी फॉर्मेٹ से धीरे धीरे तैयार करते हैं और कुछ वर्ष में जब आप बहुत से राग को करते हैं 10, 12, 15, 20 राग कर लेते हैं, अच्छी तरह सीखते हैं, और अच्छा प्रैक्टिस करते हैं उसका, तो आप गायक हो जाते हैं. और हर गायक का अपना अपना इस्किल होता है, अपनी अपनी प्रतिभा होती है, अपनी प्रतिभा से जितना प्रैक्टिस वो आर्टिस्ट करता है, जितनी साधना वो करता है, उसी तरीके से वो बाहर निखर कर आता है, उसकी तैयारी वैसी होती है, उसके गाने का जो एक अं करता है मिजिक का राग के विशे में उसके थियोरी को अध्यान करता है उस तरह देरे-देरे उसके गायकी में निखार आता है उसकी गायकी उतनी अच्छी होती चली जाती है तो मैं दुआ करता हूँ मेरी सुद्कामना आप सब के साथ है आप भी प्रैक्टिस करें कोई भी क्विश्चन हो तो आप मुझे निश्चतरूप से पूछें और मैं बिल्कुल खुला हुआ हूँ आप सब के लिए सब को बताने के लिए मैं यहां बैठा हूँ जो भी क्विश्चन हो आप पूछ सकते हैं और साथ में यह अगर जरूर करूँगा कि आप चैनल को सब्सक् कि में जरूर करें उससे हमें लगता है कि लोगों को अच्छा भी लग रहा है जिस तरह दो लोगों को पसंद भी आ रहा है या इसी लिए मैं चाहूंगा आपसे कि आप हर बार जितनी बार आप सुनते हैं, कमेंट जरूर करें, आप जो भी समझ पा रहे हैं, जो भी सुन पा रहे हैं आप उसके आधार बेवस पर आप कमेंट जरूर करें और कोई question हो तो आप comment में लिख भी सकते हैं ताकि मैं आपको भविश्य के किसी भी वीडियो में मैं उसे आपको बता सकूँ ठीक है बहुत बहुत धन्यवाद देखने के लिए और सुनने के लिए इसी तरह आप सुने और खूब आगे बढ़ें और इस तरह से संगीत किया खूब सेवा करें धन्यवाद